जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। हम जब भी कोई काम शुरू करते हैं, कोई नया काम शुरू करते हैं, कोई स्टार्टअप करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो हम हर एक चीज़ का एक मापदंड तय करते हैं कि हमें इस एक्सटेंट तक जाना है। जैसे पढ़ाई के मामले में जब हम परसेंटेज की बात करते हैं तो हमारे माता-पिता हमको यही कहते हैं कि बेटा ज़्यादा से ज़्यादा परसेंटेज के लिए एम करना, ताकि जितने भी आएँ वो ज़्यादा ही आएँ। मतलब नब्बे एम करोगे तो अस्सी आएंगे, अस्सी एम करोगे सत्तर आएंगे, ऐसा चलता है। मतलब आप किसी भी फील्ड में चले जाइए, आप एम ज़्यादा से ज़्यादा के लिए करते हैं। लेकिन Raj Kundra साहब के केस की अगर हम बात करें तो ये चीज़ कुछ अलग ही निकल कर सामने आ रही है। मतलब इस केस में जिस तरीके से जो खुलासे पुलिस के द्वारा किए जा रहे हैं, उन खुलासों की अगर हम बात करें तो वो बहुत ज़्यादा चौंकाने वाले हैं। मतलब वैसे तो कुंद्रा साहब ये कह रहे हैं कि भैया वो उनके ऊपर ये लगे सारे आरोप झूठे हैं, लेकिन Mumbai पुलिस के कमिश्नर ने भी ये बात कही कि उनके पास पर्याप्त सबूत मौजूद हैं। अब यहाँ पर कौन सही है कौन गलत है ये तो भी हमें आने वाले समय में पता चल ही जाएगा, क्योंकि इस चीज़ की जांच जारी है। लेकिन इन सभी चीज़ों के बीच में जो अलग-अलग तरीके से बातें निकल कर सामने आ रही हैं वो ज़्यादा चौंकाने वाली। जैसे कि एक ये जो नया किस्सा निकल कर सामने आया, बात आई है, दरअसल ये टाइम्स नाउ के ऊपर आई है कि टाइम्स नाउ के मुताबिक पुलिस द्वारा एक्सेस किए गए इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की आ, इस बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि कुंद्रा ये जो कंटेंट वो बना रहे थे, पॉर्न कंटेंट जो वो बना रहे थे, उसे ही आगे का भविष्य मानते थे। मतलब वो फ्यूचर उसी चीज़ में देख रहे थे। अब वो अपने इस बिजनेस को Bollywood से भी बड़ा बनाना, मतलब Bollywood से भी बड़ा बनाना चाह रहे थे। दरअसल मैं आपको बता दूं कि फॉरेन कंट्रीज़ में जहां पर इस प्रकार का कंटेंट जो है वो लीगल होता है, वो लोग इस प्रकार के कंटेंट से बिलियंस में कमाते हैं और वहाँ पर ये एक इंडस्ट्री बहुत बड़ी है। लेकिन इंडिया में ये इंडस्ट्री अभी इतनी बड़ी नहीं है और सबसे बड़ी बात ये लीगल नहीं है। आपको ये बात समझनी पड़ेगी, ये सब चीज़ें भारत में लीगल नहीं है, इसीलिए इतनी ज़्यादा जो कुंद्रा के ऊपर जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं वो इसीलिए इतनी ज़्यादा हो रही हैं क्योंकि भारत में ये सब चीज़ें लीगल नहीं हैं। अब Mumbai पुलिस के अनुसार कुंद्रा इस रैकेट को बहुत ही सुनियोजित ढंग से चला रहे थे। इसमें मुनाफा कमाने के लिए उन्होंने एक प्रॉपर स्ट्रेटजी बना के रखी थी। एक्सेस किए गए सबूतों से ये बात पता चलती है कि Raj Kundra हाँ Raj Kundra ये जो वीडियोस बना रहे थे, उन वीडियोस की लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए भी अच्छा खासा पैसा कमाने का एक विकल्प मान रहे थे। आजकल वैसे भी आप देखेंगे कि यूट्यूब के ऊपर सुपर चैट हो गया, इंस्टाग्राम के ऊपर कॉइन्स मिलते नहीं मिलता आई थिंक पता नहीं, लेकिन यूट्यूब इंस्टाग्राम के ऊपर भी लाइव के ऊपर ऐसे गिफ्ट का शुरू होने वाला जिससे कि लोग अर्निंग कर सकते हैं। और इसी में भविष्य देख रहे थे। उनका प्लान था कि वो इस बिजनेस को Bollywood जितना बड़ा बनाएंगे। Bollywood कितना बड़ा है आप समझ सकते हैं, और उसको टक्कर देने की माले, ये माल्या बोल रहा हूँ, माल्या नहीं, कुंद्रा साहब सोच रहे थे। बता दें कि Mumbai Crime Branch ने Hotshots ऐप के जरिए अश्लील वीडियो बनाने और उसको पब्लिश करने के मामले में Raj Kundra को चीफ कॉन्स्पिरेटर बनाकर नामित किया है। Mumbai के संयुक्त पुलिस आयुक्त मिलिंद भ्राम्बे ने खुलासा किया है कि इस फ्री डाउनलोड ऐप को एप्पल और गूगल प्ले स्टोर दोनों ने इसकी सामग्री के लिए अपने प्ले स्टोर से हटा दिया था, वायलेशन माना गया था यहाँ पर। वहीं राज का कहना है कि उन्होंने इस ऐप को साल दो हज़ार उन्नीस में पच्चीस हज़ार डॉलर मतलब करीब अठारह लाख चौंसठ हज़ार रुपये में बेच दिया था। अठारह लाख रुपए में इन्होंने बेच दिया था। रिपोर्ट्स की माने तो Raj Kundra अपने जीजा प्रदीप बख्शी के साथ मिलकर अश्लील वीडियो बनाने का बिजनेस इस ऐप के जरिए ही करते थे। आई ए एन एस की एक रिपोर्ट बताती है कि राज वियान इंडस्ट्री लिमिटेड के मालिक हैं और प्रदीप बख्शी ब्रिटिश सिटीजन हैं, जिसकी शादी राज की बहन के साथ हुई है, और कैनरीन लिमिटेड के जो चेयरमैन भी हैं। दोनों कंपनियां mobile app Hotshot digital entertainment के लिए काम करते थे, जिसे कैनरीन लिमिटेड ने डेवलप किया था। कहा जा रहा है कि Raj Kundra एडल्ट कंटेंट की सप्लाई इंडिया से यूके किया करते थे। एक इनके ऑफिस में जो छापा पड़ा तो वहाँ से भी कुछ सत्तर वीडियोस जो हैं पकड़ाए गए थे। उल्लेखनीय है कि इन वीडियोस के मामले में कुंद्रा के विरुद्ध फरवरी दो हज़ार इक्कीस में शिकायत हुई थी। कंप्लेन में कुंद्रा पर अश्लील सामग्री सोशल मीडिया पर पोस्ट करने का आरोप लगा था। बाद में मामला दर्ज करके जांच शुरू हुई। प्रारंभिक जांच में दोषी पाए जाने के बाद उनको उन्नीस जुलाई को देर रात को गिरफ्तार कर लिया गया। इस मामले में ग्यारह लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और कुंद्रा के खिलाफ पर्याप्त सबूत मौजूद हैं, इस प्रकार की बात हो रही है। और पुलिस Raj Kundra के घर की तलाशी ले चुकी है और वहाँ से भी कुछ चीज़ें मिली हैं, ऑफिस में भी छापे पड़ गए हैं। तो आप ज़रा सोचिए कि किस तरह के मैग्नीट्यूड की बात हो रही है कि भाई Bollywood से भी, Bollywood दुनिया में सबसे ज़्यादा मूवीज़ बनाने वाली इंडस्ट्री है। आप ज़रा सोचिए कि वो लोग इस इंडस्ट्री को भी छोटा करने की प्लानिंग कर रहे थे कि भैया हमें ये जो कंटेंट हम बना रहे हैं उसको हमें Bollywood से भी ज़्यादा बनाना है। अब आप लोगों का कहना है इस मामले में मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा क्योंकि ये चीज़ें सर चकराने वाली हैं। जय हिंद, जय भारत।